जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel pramod sir Varanasi में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं, बहुत ही यूनिक टॉपिक है और इस पर मोस्टली कमेंट आया था कि सर इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा जो junior assistant and paid apprentice की वैकेंसी निकाली गई है, 3306 पदों पर टोटल वैकेंसी है, यानी इसमें ग्रुप सी एंड डी की पोस्ट है और साथ ही साथ जो upsssc junior assistant 5512 की वैकेंसी निकाली गई है। अच्छा, इसमें भी junior assistant, इसमें भी junior assistant, यानी इलाहाबाद हाईकोर्ट में भी junior assistant और upsssc के द्वारा junior assistant है, तो इनमें कौन सा junior assistant सबसे बेस्ट है, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। और इसमें कौन-कौन से विभाग हैं और इलाहाबाद हाई कोर्ट में कौन-कौन से विभाग हैं, तो इसमें हम बात करेंगे। तो वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहिएगा, आपके दिमाग में जो भी डाउट होगा सारा डाउट आपके वीडियो के एंड होते होते समाप्त हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट के बारे में, जो junior assistant की वैकेंसी निकाली गई। इसमें हालांकि इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा junior assistant, paid apprentice, stenographer और इसमें ग्रुप डी की बात करें तो माली, सर्वर, प्रोसेस सर्वर, ड्राइवर, ये तमाम पोस्ट हैं। और अगर junior assistant और पेड अप्रेंटिस की बात करें तो इसमें 1000 प्लस पोस्ट हैं, 1000 से ज़्यादा पोस्ट यहाँ पर निकाले गए हैं junior assistant और पेड अप्रेंटिस मिलाकर। तो सबसे पहले allahabad high court junior assistant के बारे में बात कर लेते हैं कि इसमें जॉब प्रोफाइल क्या है और कितना वेतन मिलने वाला है, वर्कलोड क्या है, इसमें ड्रेस कोड क्या होते हैं, तो तमाम चीज़ों के बारे में पहले बात कर लेते हैं। उसके बाद upsssc junior assistant के बारे में बात करेंगे और लास्ट में कंक्लूजन देखिए निकालेंगे कि कौन सा जॉब बढ़िया है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे हम junior assistant की, ठीक है, junior assistant allahabad high court की। तो इसमें अगर टोटल पोस्ट की बात करें तो लगभग 900 से अधिक पोस्ट हैं और इसमें जो सैलरी प्रोवाइड की जाती है, सैलरी 2000 ग्रेड पे की यह जॉब है, ठीक है, 2000 ग्रेड पे की यह जॉब है। वहीं पर पेड अप्रेंटिस की बात करें तो पेड अप्रेंटिस की जो जॉब है 1900 ग्रेड पे की है, ठीक है, 1900 ग्रेड पे की जॉब, जॉब है, लेकिन यह फिक्स है। इसमें क्या है, इसमें 1900 ग्रेड पे की जो जॉब है एकदम फिक्स है। अच्छा, फिक्स का मतलब क्या हो गया, जैसे junior assistant जब आप फॉर्म भर रहे होंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट का, उसमें तीन, तीन ऑप्शन आ रहा है, एक तो junior assistant का, दूसरा पेड अप्रेंटिस का और तीसरा आ रहा है junior assistant and paid apprentice. और जब कट ऑफ बनता है तो junior assistant का थोड़ा सा हाई बनता है और पेड अप्रेंटिस का एक दो नंबर कम बनता है। अब junior assistant में क्या होता है, इसमें हर साल इंक्रीमेंट होता रहता है, हर साल इंक्रीमेंट होता है और 2000 ग्रेड पे की नौकरी है। और जो इन हैंड सैलरी आपकी आती है, और इन हैंड सैलरी आपको लगभग 30 के अराउंड मिलती है, ठीक है, 30 के के अराउंड मिलती है, यानी 30,000 लगभग आपको सैलरी इसमें मिलती है। वहीं पर पेड अप्रेंटिस की बात करें, पेड अप्रेंटिस 1900 ग्रेड पे की नौकरी है और इसमें जो सैलरी मिलती है लगभग 27 से 28 हज़ार मिलती है, इसमें लगभग 27 से 28 हज़ार सैलरी इसमें मिलती है।
और इसमें भैया फिक्स है, फिक्स का मतलब इसमें इंक्रीमेंट नहीं होने वाला है, या तब तक इंक्रीमेंट नहीं होगा जब तक कि आपका पेड अप्रेंटिस से प्रमोशन junior assistant के पद पर नहीं हो जाता है। यानी तब तक आपके सैलरी में कोई भी इंक्रीमेंट नहीं होने वाला है। चाहे अब junior assistant बनने में, पेड अप्रेंटिस से junior assistant बनने में चाहे एक साल लग जाए, चाहे दो साल लग जाए, चाहे तीन साल लग जाए, तब तक आपके सैलरी में कोई भी इंक्रीमेंट नहीं होगा, वो सैलरी आपकी वही रहने वाली है। लेकिन ये junior assistant में क्या होगा कि हर साल आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट होगा और इसका भी पाँच साल में प्रमोशन हो जाता है, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पे इनका सिलेक्शन हो जाता है पाँच सालों में। तो हो सकता है आप देखिए डिपार्टमेंट के ऊपर निर्भर करता है कि या पेड अप्रेंटिस पेड अप्रेंटिस से junior assistant कब इनका प्रमोशन होता है। अगर तीन साल भी लग सकता है, चार साल भी लग सकता है, तो तब जाके आप दो हज़ार ग्रेड पर आप सिलेक्ट होंगे, ठीक है। तो ये रही सैलरी की बात, इसमें तीस हज़ार अराउंड के मिलता है और पेड अप्रेंटिस में लगभग छब्बीस सत्ताईस हज़ार मिलता है। अब बात करें इसमें डिपार्टमेंट की, तो इसमें भी डिपार्टमेंट है। जैसे आपका सिलेक्शन junior assistant के पद पद पर होगा इलाहाबाद हाईकोर्ट में, तो यह जो डिस्ट्रिक्ट, हर ज़िले में जो सत्र न्यायालय होते हैं उसमें आपका नियुक्ति होती है, ठीक है। इसमें भी काफ़ी डिपार्टमेंट होते हैं, जैसे नज़ारा डिपार्टमेंट हो गया, प्रतिलिपि विभाग हो गया, प्रशासनिक कार्यालय हो गए, ये सब डिपार्टमेंट में आपका सिलेक्शन होता है। और जो आप जानते हैं जुडिशियल वर्क होता है, और इसमें वर्क की बात करें, देखिए वर्क वर्क क्या होता है, जैसे जो भी डायरी मेंटेन करना, ठीक है, डायरी मेंटेन करना, जो भी केसेस हैं उनको सही से फाइल मेंटेन करना, ये सभी किसका काम होता है, जे ए का काम होता है, बाबू का काम होता है, यानी junior assistant का वर्क होता है। तो जैसे मान के चलिए कोई अगर सुनवाई है किसी रेट पर, ठीक है, दस तारीख को सुनवाई, अगर दस तारीख को सुनवाई नहीं हुई, मान के चलिए अब अगली सुनवाई जो है नेक्स्ट हियरिंग डेट है पच्चीस तारीख को लगा हुआ है, तो यह पच्चीस तक जो लगेगा, इसका जो पूरा फिर से रिशेड्यूल करना, फिर से लगाना और इसका डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करना, तो ये सभी क्या होता है, junior assistant का ही काम होता है। मेन रूप से आप मान सकते हैं कि क्या है कि जो जो क्लरिकल काम होता है और जो कागजाती काम होते हैं, ये junior assistant का ही काम होता है और पेड अप्रेंटिस का भी वही काम होता है। बस यहाँ पर एक दो नंबर कम होता है या ट्रेनी प्रशिक्षु के रूप में इनको रखा जाता है। अब बात करें यहाँ पर ड्रेस कोटेड की, ठीक है, यानी कौन कौन से ड्रेस यहाँ पर अलाउ होते हैं। तो जब आप junior assistant के पद पर सिलेक्ट हो जाएंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट में, तो यह इसमें वाइट शर्ट मिलता है, ठीक है, क्या मिलेगा, वाइट शर्ट मिलता है, ब्लैक टाई मिलती है, ब्लैक पैंट पैंट मिलेगा, ब्लैक टाई ब्लैक पैंट और ब्लैक कोट रहेगा और ब्लैक शूज रहेगा। ये आपका ड्रेस सेंस हो गया, यानी आपको ये ड्रेस यहाँ पर रहता है, यही ड्रेस यहाँ पर पहन के जाता जाना होता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में।
और इसमें वर्कलोड की बात करें तो वर्कलोड तो भैया इसमें रहता है, ठीक है। वर्कलोड की बात करें तो वर्कलोड तो रहता ही है। वैसे देखिए किसी भी जॉब में अगर आप जाते हैं तो आपको आठ घंटे की ड्यूटी तो करना ही है, लेकिन मोस्टली कमेंट आया था कि इसमें वर्कलोड की तुलना करना है junior assistant 5512 की। तो 5512 में कुछ ऐसे पोस्ट हैं जो कि आपको रेस्ट रेस्टफुल जॉब है, ठीक है। कुछ ऐसे पोस्ट हैं जो कि रेस्टफुल जॉब है, अभी आगे हम बात करते हैं। लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट में आपको थोड़ा सा वर्कलोड यहाँ पर रहता है, इस चीज़ को आप दिमाग में बैठा लीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं यूपी ट्रिपल एस सी का जो junior assistant है, 5512 पदों की जो वैकेंसी है, इसमें देखिए बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, जैसे राजस्व विभाग, स्टाम्प एंड रजिस्ट्रेशन विभाग, सिंचाई विभाग, शिक्षा विभाग, पंचायती राज विभाग और बाल विकास विभाग, बाल विकास पुष्टाहार, पर्यटन विभाग, परिवहन विभाग। तो तमाम ऐसे विभाग हैं जिसमें आप जो है जॉब के साथ साथ पढ़ाई भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर junior assistant allahabad high court का जो जॉब है, यहाँ पर देखिए पढ़ाई करना काफ़ी टफ होता है क्योंकि इसमें टाइम कम मिल पाएगा। लेकिन यहाँ पर जो junior assistant 5512 का है, इसमें भी कुछ ऐसे विभाग हैं जिसमें आपको बहुत कम टाइम मिलने वाला है, जैसे राजस्व विभाग हो गया, स्टाम्प एंड रजिस्ट्रेशन हो गया और निर्वाचन विभाग हो गया, काफ़ी व्यस्ततम विभाग हैं। तो इसमें भी जो है टाइम मिल जाता है, ऐसा नहीं कि टाइम नहीं मिलेगा। देखिए दोनों जगह टाइम ऐसा नहीं कि रोड डेली आपको बहुत ज़्यादा वर्क का प्रोसेस प्रेशर ही रहेगा। लेकिन यहाँ पर अगर बात करें junior assistant 5512 की, तो इसमें ज़बरदस्त ज़बरदस्त पोस्ट है। और इसमें जो सिंचाई विभाग है, जो सिंचाई विभाग है, इरिगेशन डिपार्टमेंट है, यह ज़बरदस्त है। अगर आप चाहते हैं आगे चल के पढ़ाई करना, ठीक है, आप आगे पढ़ाई करना चाहते हैं जॉब के साथ साथ, तो junior assistant irrigation department सिंचाई विभाग सबसे बेस्ट विभाग है। बाकी आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आप किस डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं, राजस्व विभाग में, स्टाम्प एंड रजिस्ट्रेशन विभाग में, कि सिंचाई विभाग में, कि शिक्षा विभाग में, पंचायती राज विभाग में या आरटीओ वाले में, किसमें आप जाना चाहते हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। और जो कमेंट आया था कि इनमें से अगर देखिए दोनों के बारे में हमने बात कर लिया, अगर वर्कलोड की बात करें तो वर्कलोड यूपी ट्रिपल एस सी का भले थोड़ा देरी लगे, इतना टाइम बीत गया, इसकी वैकेंसी थोड़ा सा स्लो चलती है, लेकिन जब इसमें आपका सिलेक्शन होगा तो ये अपने आप में ज़बरदस्त डिपार्टमेंट है, इसमें थोड़ा सा वर्कलोड कम रहता है comparison to Allahabad high court junior assistant. बाकी दोनों का कंपैरिजन हमने कर दिया है। और इसमें जो विभाग होते हैं, जो सैलरी वगैरह होती है, सैलरी भी इसमें लगभग तीस बत्तीस के राउंड बनती है सैलरी इन हैंड, और बाकी इंक्रीमेंट लगता रहता है।
तो आपके दिमाग में क्या चीज़ें हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। और बात करें इसके सिलेबस की, देखिए जो इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो सिलेबस है, ठीक है, और जो junior assistant 5512 का सिलेबस है, इसमें देखिए बहुत अंतर है। अंतर का मतलब दो सब्जेक्ट तो मेन मेन है, जैसे मान के चलिए हिंदी, हिंदी इसमें भी आनी है, हिंदी इसमें भी आनी है, जीके इसमें, हिंदी इसमें 25 अंक और जीके 25 अंक, और हिंदी इसमें 30 अंक और जीके यहाँ पर 20 अंक। वहीं पर मैथ या मैथ 25 नंबर और जो इंग्लिश है, इंग्लिश भी 25 नंबर, यानी यहाँ पर मैथ और इंग्लिश ऐड हो जाता है। लेकिन यहाँ पर यूपी जीके, कंप्यूटर और रीजनिंग आपको पढ़ना है। तो यूपी जीके 20 क्वेश्चन, कंप्यूटर 15 क्वेश्चन, रीजनिंग 15 क्वेश्चन। तो अगर आप junior assistant की तैयारी लंबे समय से कर रहे हैं तो अगर इधर की तरफ आप मूव करेंगे तो आपके लिए समस्या हो सकती है। अगर जिसका इंग्लिश और मैथ अच्छा है तो वो इधर मूव कर सकता है, क्योंकि इसका प्रोसेस भी थोड़ा फास्ट होता है, लेकिन कट ऑफ भी बहुत हाई जाती है। इसको भी आप ध्यान में देख कर तैयारी करिएगा, क्योंकि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होती है और इसमें निगेटिव मार्किंग होती है। तो भैया ये यहाँ पर देखिए सिलेबस है, सिलेबस में इतना अंतर है। अगर आप लंबे समय से junior assistant 5512 की तैयारी कर रहे हैं तो कंटिन्यू करते रहिए, बहुत समय बीत गया है, बस थोड़ा सा समय और है। पेशेंस के साथ बने रहेंगे तो ज़बरदस्त नौकरी आपकी लगेगी। और इसमें विभाग भी बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त है। नंबर अच्छा आएगा तो आप जब पो-, पोस्ट प्रेफरेंस भरेंगे तो उसमें जो भी पोस्ट आपको चाहिए वही पोस्ट आपको मिलेगा नंबर के अकॉर्डिंग, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स junior assistant 5512 के लिए हमारे द्वारा यह जो है यूपी जीके और उत्तर प्रदेश करंट अफेयर दोनों E- बुक जो है प्रोवाइड की जा रही है और दोनों की जो प्राइस है एक सौ पच्चीस रुपया है। इसमें बिल्कुल नए पैटर्न पर आधारित इस E- बुक को हमने तैयार किया है। चाहे उत्तर प्रदेश के ऐतिहासिक स्मारकों की ऊंचाइयां हैं, उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य महोत्सव, यूपी ट्रिपल एस सी के फेवरेट टॉपिक हैं, यूपी के बदले हुए नाम हो, ऐप एंड पोर्टल हो और पी वाई क्यू क्वेश्चन हो, सब कुछ एक साथ कंपाइल किया गया है। हर एक टॉपिक के बाद पी वाई क्यू क्वेश्चन रखे गए हैं। तो अगर आप अभी तक इस E- बुक को परचेज नहीं किए हैं तो आज ही इस E- बुक को परचेज करके अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। ज़बरदस्त कंटेंट इसमें रखा गया है। तो बुक आपको कैसे मिलने वाली है, nine seven nine three double six one five zero six ये जो नंबर दिख रहा है, आपको इसी नंबर पर एक सौ पच्चीस रुपये पेमेंट करने हैं। पेमेंट करने के बाद आपको स्क्रीनशॉट, अपना नाम और डिस्ट्रिक्ट इसी नंबर पर या व्हाट्सएप नंबर है इसी पर सेंड करना होगा और थोड़ी देर बाद इसका E- बुक आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा आपके व्हाट्सएप पर। उसी प्रकार कंप्यूटर की E- बुक है, कंप्यूटर की ज़बरदस्त यहाँ पर कलेक्शन किया गया है। बिल्कुल कोई भी टॉपिक आपका यहाँ पर मिस नहीं होने वाला। यूपी ट्रिपल एस सी का जो नया पैटर्न है इसी पैटर्न पर यह E- बुक तैयार की गई है। तो इसको भी लेने का प्रोसेस वही है, आपको हंड्रेड रुपये पेमेंट करना है इसके लिए, और जो नंबर दिख रहा है nine seven nine three double six one five zero six, इस पर आपको हंड्रेड रुपये पेमेंट करके स्क्रीनशॉट, अपना नाम और डिस्ट्रिक्ट मेंशन करना है। थोड़ी देर बाद आपके व्हाट्सएप पर इसका E- बुक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो फाइनली एक बार फिर से कहना चाहेंगे कि जो allahabad high court junior assistant and paid apprentice की जॉब है, UP triple S C junior assistant 5512 की जॉब है, इसमें अगर कंक्लूजन की बात करें तो देखिए दोनों अपने आप में ज़बरदस्त जॉब हैं। कारण क्या है कि इस समय जो जॉब की क्राइसिस है, इस समय कोई भी जॉब मिल जाए तो इस समय किसी की भी कंपैरिजन आप नहीं कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर स्पेशल बहुत ज़्यादा इस पर मैसेज आया था, बहुत ज़्यादा फ़ोन आए थे कि सर इस पर कौन सा जॉब बढ़िया है, इलाहाबाद हाई कोर्ट का junior assistant 5512 का। तो इसमें देखिए आपके बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, आप जिस विभाग में जाना चाहते हैं उस विभाग में आप जा सकते हैं, चाहे राजस्व विभाग हो, स्टैम्प एंड रजिस्ट्रेशन विभाग हो, सिंचाई विभाग हो, शिक्षा विभाग हो, पंचायती राज विभाग हो, जिसमें आप जाना चाहते हैं उसमें जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपके पास लिमिटेड है, आपको कोर्ट में ही, यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं वहीं पर ही रहना है। तो बाकी आपकी चॉइस क्या है, अपनी भी चॉइस एक बार ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। बाकी जो कंक्लूजन था हमने बता दिया है कि upsssc का जो junior assistant 5512 है ये ज़बरदस्त है, ठीक है, हमने बता दिया। आप, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके लिए क्या बेहतर है, बिना कमेंट करिए जाइएगा मत, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आज की वीडियो, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।